तो क्वेश्चन क्या है, what must be subtracted from seven plus x minus four x square plus x cube. तो ये क्वेश्चन ये कह रहा है कि जो एक क्वेश्चन दी हुई है ना, इसमें से क्या सब्ट्रैक्ट करें कि resulting polynomial is exactly divisible by x minus three. तो इसमें से क्या सब्ट्रैक्ट करें कि एग्जैक्टली क्या हो, एक्स माइनस थ्री से डिवाइड हो। देखिए जो भी आपका रिमाइंडर आएगा ना, वही क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है, जब जाके क्या होगा, एक्स माइनस थ्री से क्या होगा, एग्जैक्टली डिविजिबल होगा। तो चलिए इसका रिमाइंडर निकालते हैं। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को। X cube minus four x square और क्या हो जाएगा, माइनस प्लस एक्स और प्लस सेवन। इसको इसको किससे डिवाइड करना है, एक्स माइनस थ्री से क्या करना है, डिवाइड करना है। ठीक है, तो इधर किसकी रिक्वायरमेंट है, इधर स्क्वायर की रिक्वायरमेंट है, एक्स स्क्वायर की, तो क्या होगा, एक्स क्यूब होगा। इधर पे होगा माइनस थ्री एक्स स्क्वायर होगा। अब क्या होगा, साइन चेंज हो गया तो माइनस इधर प्लस, तो ये कैंसिल, इधर कितना जाएगा, माइनस थ्री से ये आएगा तो कितना बचेगा, माइनस एक्स स्क्वायर बचेगा, प्लस एक्स हो जाएगा और क्या होगा, प्लस सेवन हो जाएगा। ओके, अब क्या रिक्वायरमेंट है, अब रिक्वायरमेंट किसकी है, माइनस एक्स की रिक्वायरमेंट है, तो क्या होगा, माइनस एक्स हो जाएगा, तो माइनस एक्स इंटू एक्स होगा तो कितना होगा, माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा। ओके, और three minus three into minus x होगा तो प्लस क्या होगा, प्लस थ्री एक्स हो जाएगा। अब क्या होगा, साइन चेंज हो गए तो ये प्लस ये माइनस, तो ये क्या होगा, कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए ये माइनस थ्री एक्स से क्या होगा, एक्स जाएगा तो कितना बचेगा, माइनस टू एक्स हो जाएगा, माइनस टू एक्स और क्या होगा, प्लस सेवन हो जाएगा। ओके, अब किसकी रिक्वायरमेंट है, अब रिक्वायरमेंट किसकी है, माइनस टू की रिक्वायरमेंट है, तो माइनस टू की रिक्वायरमेंट है। अब एक्स से माइनस टू का इंटू होगा तो माइनस टू एक्स हो जाएगा। ओके, तो क्या आएगा, माइनस टू एक्स हो जाएगा। अब थ्री का इंटू किससे होगा, माइनस थ्री का इंटू माइनस टू से होगा तो कितना होगा, प्लस सिक्स एक्स हो जाएगा। कितना, प्लस सिक्स एक्स। अब बस होगा क्या, साइन चेंज, तो प्लस माइनस, तो आंसर क्रॉस, और इसका होगा कितना, ये सब्ट्रैक्ट होगा तो कितना होगा, इसका वन बचेगा। ठीक है, तो जो बना है रिमाइंडर, इससे क्या होगा, ये अपना क्या होगा, आंसर होगा। अगर ये सब्ट्रैक्ट करेंगे ना वन को, अगर एक माइनस करेंगे प्लस का, तो क्या होगा आपका एग्जैक्टली डिविजिबल होगा किससे, एक्स माइनस थ्री से। तो ऑप्शन नंबर क्या है, फर्स्ट क्या होगा, इसका आंसर होगा। ओके दोस्तों, तो क्वेश्चन क्या है, the three digit number two A three is added to the number three hundred twenty six to give the three digit number five B nine. If five B nine is divisible by nine then A plus B is what. देखिए सिंपल क्वेश्चन है, जब भी अगर डिविजिबिलिटी बाय नाइन बताए ना तो एक चीज़ याद रखें, जो भी नंबर उनका सम करें, ठीक है, नंबर जैसे कि क्या दिया है, पाँच तीन चार दिया है, इनका अगर सम करें तो कितना आएगा, तो इनका सम करेंगे तो कितना आएगा, तेरह आएगा, ठीक है ना। तो तेरह नहीं लेते हैं, मान के चलिए क्या ले लेते हैं, मान के चलिए इनका सम कितना आ रहा है, एट्टीन आ रहा है। तो एट्टीन क्या हो रहा है, नाइन से क्या हो रहा है, पूरी कंप्लीटली डिविजिबल हो रहा है, ठीक है ना। तो ये नंबर क्या होगा, कंप्लीटली नाइन से डिविजिबल होगा। ओके, मैंने एग्जाम्पल दिया सिंपल समझाने के लिए कि इनका जो सम करेंगे ना इनके डिजिट का, ठीक है ना, वो क्या होना चाहिए, कंप्लीटली नाइन से डिविजिबल होना चाहिए। तो देखिए इधर पे क्या दिया है, इधर पे क्या दिया है, फाइव बी नाइन, इनको करिए प्लस करिए, ठीक है ना। इनका प्लस करने पे क्या आएगा, नौ और पंद्रह, नौ पाँच चौदह, चौदह में ऐसा क्या ऐड करें कि वो क्या कंप्लीटली डिविजिबल हो जाए। तो क्या होगा, चार ऐड करेंगे जब जाके क्या होगा, अठारह आएगा। अठारह को क्या होगा, नौ से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, इसका टू आएगा, ठीक है ना। तो ये क्या हो रहा है, कंप्लीटली डिविजिबल होगा। तो आपकी जो बी की वैल्यू कितनी आ गई, आपको बी की वैल्यू कितनी मिल गई, चार मिल गई। ओके दोस्तों, तो बी की वैल्यू तो आ गई चार आ गई। अब एक चीज बताइए, आपको क्या दिया ऊपर, ऊपर सम दिया हुआ है, सम कितना दिया हुआ है, three A two twenty three को ऐड करने पे क्या इतना मिलता है। तो बस सिंपली क्या करिए, टू ए थ्री और प्लस क्या करिए, प्लस करिए क्या, three two six equal to कितना आ रहा है, फाइव, और बी अपना क्या फोर है, फोर और नाइन, ठीक है ना। इसको करिए सिंपली सॉल्व करिए तो क्या हो जाएगा अपना, अपना क्या हो जाएगा, तो ट्वेंटी सिक्स क्या होगा, थ्री टू सिक्स, और इसको ऐड करेंगे तो क्या होगा, टू ए और थ्री। तो देखिए इधर पे क्या आ रहा है, इधर पे तो आ रहा है नाइन आ रहा है, ठीक है ना। इधर पे क्या आ रहा है, इधर पे आ रहा है फाइव आ रहा है। अब एक चीज बताइए, ए में इतना कितना ऐड करें कि क्या आना चाहिए, क्या आना चाहिए, इन दोनों को ऐड करने पे क्या आना चाहिए, फोर आना चाहिए। तो एक चीज देखिए, इधर ए की जगह क्या रखेंगे, ए की जगह क्या रख देंगे, टू रख देंगे। टू रखेंगे तो क्या होगा, तो इधर क्या आएगा, फोर आएगा। तो ये आया ना फाइव फोर्टी नाइन, तो फाइव फोर्टी नाइन इक्वल हो गया, इक्वल हो गया। अब एक चीज देखिए इसमें क्या है, ए प्लस बी की वैल्यू पूछी है, तो ए की वैल्यू क्या आ गई, ए की वैल्यू टू आ गई और बी की वैल्यू कितनी आ गई, बी की वैल्यू कितनी आ गई, फोर आ गई। तो बस सिंपली सॉल्व कर दीजिए, तो ए प्लस बी की वैल्यू कितनी आएगी, तो ए प्लस बी की वैल्यू टू प्लस फोर, तो कितना आ गया, इक्वल टू सिक्स क्या होगा इसका आंसर होगा। ओके दोस्तों, दो चीज़ें दो चीज़ें याद रखिएगा, डिविजिबिलिटी ऑफ नाइन याद रखिएगा। जब भी डिविजिबिलिटी ऑफ नाइन बोले ना तो क्या होना चाहिए, उनकी जो डिजिट होगी डिजिट, उनका सम करेंगे तो उनका सम क्या होना चाहिए, नाइन से कंप्लीटली डिविजिबल होना चाहिए। और डिविजिबल हो गया फिर इसके बाद इनको ऐड करिएगा, ऐड करके इस तरीके से फॉर्मेट में जमाइएगा। इसको ऐड करने पे क्या आना चाहिए, ए की वैल्यू क्या पुट करें कि टू और ए को ऐड करने पे क्या आना चाहिए, फोर आना चाहिए। तो ए की जगह क्या करेंगे, टू पुट करेंगे, जब जाके क्या फोर आएगा। तो ए और बी की वैल्यू आ गई कितनी, टू प्लस फोर तो सिक्स आ गई। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसका, फर्स्ट क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा। ओके दोस्तों, क्वेश्चन क्या है, the diameter of a circle is seven centimetre. तो एक सर्कल उसका डायमीटर कितना दिया हुआ है, सेवन सेंटीमीटर दिया हुआ है। Which of the chord whose length is given below is closest to the centre. तो देखिए मान के चलिए कि अपना ये सर्कल है, ठीक है ना। अब मान के चलिए ये इसकी डायमीटर है कितनी, सेवन सेंटीमीटर है, ठीक है ना। जब भी इसका क्लोजेस्ट पूछे ना तो क्या होगा, सात से कम हो गई। तो देखिए सात से कम कौन सी है इसमें से, सात से कम कौन सी है, छः सेंटीमीटर है। तो आपका आंसर क्या होगा, छः सेंटीमीटर क्या होगी इसकी कॉर्ड होगी, ठीक है ना। जो कॉर्ड होगी ना वो छः सेंटीमीटर होगी। ओके दोस्तों, तो आंसर क्या होगा इसका, फोर्थ होगा इसका आंसर, ठीक है ना, सिक्स सेंटीमीटर। क्वेश्चन क्या था, perimeter of rhombus is fifty two centimetre. कोई रोम्बस उसका पेरीमीटर कितना दिया हुआ है, फिफ्टी टू सेंटीमीटर दिया हुआ है। One diagonal is ten centimetre long, एक डायगोनल कितनी है, दस सेंटीमीटर लंबी है। The area of rhombus is what, तो एरिया ऑफ रोम्बस बताना है। देखिए पेरीमीटर ऑफ रोम्बस क्या होता है, two under root D one का स्क्वायर प्लस डी टू का स्क्वायर होता है, ठीक है ना। आपको डी वन की वैल्यू दी हुई है कितनी, टेन सेंटीमीटर दी हुई है, और पेरीमीटर कितना दिया हुआ, फिफ्टी टू सेंटीमीटर दिया हुआ है। सिंपली इसको सॉल्व करिए तो क्या हो जाएगा, डी वन की स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, हंड्रेड हो जाएगा। टेन का स्क्वायर क्या होगा, हंड्रेड होगा। और डी टू की वैल्यू निकालनी है तो सिंपली इधर सॉल्व कर सकते हैं आप। तो टू इससे डिवाइड होगा फिफ्टी टू से कितना होगा, टू वन जा टू टू जा फोर, वन कैरी सिक्स जा, तो बस ट्वेंटी सिक्स आ गया। अब अंडर रूट क्या हो जाएगा, under root hundred plus D two का स्क्वायर हो जाएगा। अब ये रूट है ना, एल एच एस साइड जाएगा तो क्या होगा, ट्वेंटी सिक्स का क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा। ट्वेंटी सिक्स का स्क्वायर इक्वल टू कितना, हंड्रेड और प्लस डी टू का स्क्वायर हो जाएगा, हो जाएगा। अब एक चीज़ देखिए, ट्वेंटी सिक्स का स्क्वायर क्या होता है, ट्वेंटी सिक्स का स्क्वायर निकालना तो किस तरीके से निकालेंगे, two into six into two कर दिया, ठीक है ना। तो कितना आ गया, सिक्स टू ट्वेल्व और टू ट्वेंटी फोर आ गया। अब टू का स्क्वायर क्या होता है, फोर होता है, और सिक्स का थर्टी सिक्स, तो बस इधर ऐड कर दीजिए कितना, ट्वेंटी फोर ऐड कर दीजिए, तो कितना आ जाएगा, सिक्स सेवन सिक्स। तो ये क्या आ गया, स्क्वायर आ गया, किसका आ गया, ट्वेंटी सिक्स का स्क्वायर आ गया, कितना आ गया, सिक्स सेवन सिक्स इसका स्क्वायर आ गया, हंड्रेड आ गया। बस इसको करिए सिंपली सॉल्व करिए तो डी टू का स्क्वायर आ जाएगा। बस इसको करेंगे तो क्या माइनस कितना आएगा, five seventy six equal to D two, ये स्क्वायर इस साइड आएगा तो रूट हो जाएगा। बस इसको करिए सिंपली सॉल्व कर दीजिए तो फिफ्टी फाइव सेवेंटी सिक्स को आप फैक्टर निकालिए, तो फैक्टर निकालेंगे टू, टू या फोर, वन कैरी या, तो टू एट या सिक्सटीन, फिर वन कैरी, टू एट या, अब टू वन जा फोर जा फोर जा, टू सेवन जा टू जा, टू थ्री या सिक्स और सिक्स जा, ठीक है, टू वन जा और एट जा। इसको सॉल्व करेंगे तो टू नाइन जा, थ्री थ्री जा और थ्री थ्री जा, वन जा, ठीक है ना। तो आपको एक चीज़ देखिए, इधर पे क्या आ गया, एक थ्री ये कॉमन आ गया, एक टू ये कॉमन आ गया, एक टू ये कॉमन आ गया और एक टू ये कॉमन आ गया। तो कितने टू हो गए, एक दो तीन, तीन टू हो गए। तो two into two into two और इंटू थ्री कर देंगे तो कितना आ जाएगा, इनका इंटू करेंगे तो एट आएगा, एट इंटू थ्री करेंगे तो कितना आ गया, ट्वेंटी फोर आ गया। तो आपका इसका स्क्वायर कितना आ गया, आपने जो सॉल्व किया है इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, डी टू की वैल्यू कितनी आएगी, डी टू की वैल्यू कितनी आएगी आपके पास, ट्वेंटी फोर आएगी, ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर आएगी। अब एक चीज़ बताइए, आपको एरिया निकालना है, एरिया ऑफ रोम्बस क्या होता है, एरिया ऑफ रोम्बस क्या होता है, half into D one into क्या होता है, डी टू होता है। कितना होता है, डी टू होता है। डी वन की वैल्यू कितनी है, डी वन की वैल्यू दी है कितनी, टेन दी है, और डी टू की वैल्यू कितनी निकाली अपन ने, डी टू की वैल्यू कितनी निकाली, ट्वेंटी फोर निकाली। सिंपल इसको सॉल्व करिए तो क्या आएगा, टेन इंटू टू वन जा और टू जा, तो आपकी एरिया कितना आ गया, एरिया कितना आ गया, एक सौ बीस सेंटीमीटर स्क्वायर आ गया। तो आपका आंसर कितना आ गया, एक सौ बीस सेंटीमीटर स्क्वायर आ गया। ओके दोस्तों, सिंपल क्वेश्चन था, वो थोड़ी लेंदी था, मैंने आपको बता दिया। तो आंसर कितना, एक सौ बीस सेंटीमीटर स्क्वायर है। ऑप्शन देख लेते हैं, देख लेते हैं ऑप्शन क्या है। तो जूम कर, जूम आउट इन कर रहा हूँ, तो ऑप्शन देख लेते हैं ऑप्शन क्या है। तो ऑप्शन नंबर क्या है इसका, फर्स्ट क्या होगा इसका आंसर होगा। ओके दोस्तों, तो इन टाइप के क्वेश्चन में क्या करना है, देखिए आपको अंडर रूट टू की वैल्यू दी हुई है, कितनी दी हुई है, वन पॉइंट फोर दी हुई है, और पूछा क्या है कि अंडर रूट नाइन्टी एट की वैल्यू क्या होगी। देखिए क्या है क्वेश्चन में कि आपको 98 है ना, उसको क्या करना है आपको सिंपली उसका एलसीएम लीजिए। तो एलसीएम लेंगे तो क्या होगा, टू फोर जा एट, वन कैरी, तो टू नाइन जा एटीन, ठीक है ना। टू से जाएगा नहीं तो किससे जाएगा, सेवन से जाएगा, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन और सेवन, तो देखिए सेवन क्या आ गया, कॉमन आ गया, तो सेवन क्या आ जाएगा, बाहर आ जाएगा, आ जाएगा, टू अकेला है, तो इसको कुछ इस प्रकार से लिख सकते हैं, seven into under root two लिख सकते हैं। अब अंडर रूट टू की वैल्यू कितनी दी हुई है, अंडर रूट टू की वैल्यू दी है वन पॉइंट फोर दी है, तो कुछ नहीं, सेवन इंटू क्या करिए, वन पॉइंट फोर करिए। तो अब सेवन का इंटू करेंगे तो सेवन फोर या ट्वेंटी एट का eight, two carry, seven one जा सेवन एट नाइन, तो कितना आ गया, तो नाइन पॉइंट एट क्या आ गया, इसका आंसर आ गया। तो ऑप्शन देख लेते हैं क्या है, तो नाइन पॉइंट एट क्या है इसका आंसर होगा, ऑप्शन कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर क्या होगा इसका, सेकंड क्या होगा इसका आंसर होगा। ओके दोस्तों, दोस्तों क्वेश्चन क्या है, फाइंड द एवरेज। देखिए आपको नंबर दिए हुए हैं, सबसे पहले क्या दिए, सिक्सटी सिक्स दिया हुआ है, एट दिया हुआ है, नाइन दिया हुआ है, फिफ्टी सेवन दिया हुआ है, ठीक है, और ट्वेंटी थ्री दिया हुआ है और फिफ्टी थ्री दिया हुआ है।
ट्वेंटी थ्री और फिफ्टी थ्री दिया हुआ है। देखिए सबसे पहले करिए इनको ऐड, तो ऐड करेंगे तो क्या होगा, अगर इसको ऐड करेंगे तो क्या होगा, इसको ऐड करेंगे तो क्या होगा, सीधा जीरो और एट, थ्री और फोर, तो कितना फिर एट हो, एट हो जाएगा, एट्टी आ जाएगा। ठीक है, अब इसको कुछ नहीं करना, आपको क्या करना है, तो सिक्सटी सिक्स दिया, इसको ऐड करिए क्या होता है, इसको ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा फाइव और वन कैरी तो कितना हो जाएगा सेवन, तो कितना सेवेंटी फाइव आ गया, आ गया सेवेंटी फाइव। अब सिंपल इसको ऐड करिए, तो अगर इसको ऐड करेंगे तो क्या होगा, तो एट और इलेवन वन और वन कैरी तो कितना हो जाएगा आपका सिक्सटी, सिक्सटी वन आ गया। ठीक है, सिक्सटी वन आ गया। अब सिंपली क्या करिए, सबको ऐड कर दीजिए, तो ऐड करेंगे तो क्या होगा, इधर इसको भी सिक्सटी वन को ऐड कर दीजिए, तो इसको ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा अपना पाँच और एक छः, तो सिक्स आ जाएगा, और छः और पाँच कितना आठ कितना हो पंद्रह, पंद्रह और छः इक्कीस, ठीक है ना, तो इक्कीस क्या आ गया इधर आ गया। अब देखिए ये आ गया क्या सम आ गया सिंपली। अब टोटल नंबर कितने हैं, तो एक दो तीन छः, तो छः टोटल क्या है नंबर, इसको सिंपली क्या करिए डिवाइड कर दीजिए, तो टू वन सिक्स को करिए क्या सिक्स से डिवाइड करिए, तो सिक्स थ्री जा कितना होता है एटीन, और कितना थ्री कैरी तो सिक्स, तो कितना आ गया सिक्स एक्स थर्टी सिक्स, तो थर्टी सिक्स क्या आ गया इसका एवरेज आ गया। ओके दोस्तों, तो आपका आंसर कितना हो गया, आपका आंसर कितना हो गया थर्टी सिक्स आपका आंसर हो गया। तो आंसर क्या है थर्टी सिक्स है। ऑप्शन देख लेते हैं ऑप्शन क्या है, तो ऑप्शन नंबर क्या है इसमें, ऑप्शन नंबर फोर्थ क्या होगा इसका आंसर होगा। ओके दोस्तों, क्वेश्चन क्या है, the value of five fifty six A to the power four B की पावर क्यूब और C by seven A B C is. देखिए सिंपल क्वेश्चन है, क्या क्वेश्चन में क्या है सिंपली, तो fifty six A to the power four है और B to the power three और सी है, उसको डिवाइड किससे करना है, सेवन ए बी सी से डिवाइड करना है। सिंपली इसको कैंसिल करिए तो क्या होगा, देखिए कैंसिल करेंगे तो क्या होगा, सी से सी क्या होगा कैंसिल होगा, एक बी से एक बी जाएगा तो कितना दो बी बचेंगे, ठीक है ना। सिमिलरली क्या होगा, एक ए से एक ए जाएगा तो कितना बचेगा तीन ए बचेंगे, ठीक है ना। और सेवन वन जा सेवन और सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा सिंपली, सिंपली आंसर क्या आ जाएगा एट ए क्यूब, ठीक है ना, तीन बचे ना, और बी क्या हो जाएगा, बी दो थे सिंपली सिमिलरली, तो बी दो स्क्वायर। तो सिंपल आपका आंसर कितना आ गया, आपका आंसर ई आ गया। तो ऑप्शन देख लेते हैं ऑप्शन क्या है, तो ऑप्शन नंबर क्या है, ऑप्शन नंबर थर्ड क्या होगा इसका आंसर होगा। ओके दोस्तों, क्वेश्चन क्या है, at a present the ratio between the age of Jagan and Bala is four ratio five. तो देखिए प्रेजेंट एज दिया है किसको, जगन और एज का रेशियो दिया है कितना, फोर रेशियो फाइव दिया हुआ है। अब एक चीज देखिए क्वेश्चन में क्या बोला, आठ साल बाद the Jagan Age will be twenty eight years. तो जो जगन की एज है ना वो कितनी हो जाती है आठ साल बाद, ट्वेंटी एट ईयर हो जाती है। तो देखिए आठ साल पहले कितनी होगी उसकी एज, तो आठ साल पहले कितनी होगी, बीस होगी। तो प्रेजेंट एज ऑफ जगन कितनी थी, है मतलब बीस साल है, ठीक है ना, बीस साल क्या है, प्रेजेंट एज ऑफ जगन है। अब एक चीज बताइए, प्रेजेंट एज ऑफ जगन का रेशियो कितना दिया हुआ है, रेशियो दिया हुआ है कितना, फोर दिया हुआ है, दिया है। इसको करिए इक्वेट तो क्या हो जाएगा, तो फोर रेशियो बराबर कितना हो जाएगा, ट्वेंटी हो जाएगा, हो जाएगा। तो वन यूनिट बराबर क्या हो जाएगा, तो वन यूनिट बराबर कितना हो जाएगा, फाइव आ जाएगा, ठीक है ना, फाइव आ जाएगा, ठीक है ना। अब एक चीज देखिए, क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, क्वेश्चन में पूछा गया है कि what is the percentage of Bala. तो बाला का रेशियो कितना था, पाँच था। तो कुछ नहीं करना है, पाँच को करिए क्या, पाँच से इंटू, तो क्योंकि एक रेशियो एक यूनिट का एज कितनी है, पाँच है, ठीक है ना। तो एक यूनिट की एज कितनी है, एक यूनिट की कितनी, पाँच है। तो पाँच से पाँच का इंटू करेंगे तो कितना, ट्वेंटी फाइव आएगा। तो ट्वेंटी फाइव ईयर्स क्या होगी, बाला की एज होगी। I think question समझ में आएगा, सिंपल क्वेश्चन था। तो ट्वेंटी फाइव ईयर्स क्या होगा, इसकी आंसर होगा। तो ऑप्शन नंबर देख लेते हैं, ऑप्शन क्या है, तो ऑप्शन नंबर क्या है इसका, थर्ड क्या होगा, इसका आंसर होगा। ओके दोस्तों, क्वेश्चन क्या है, A is twice as fast as B. A क्या है, बी से क्या है, टू टाइम्स फास्ट है। And B is thrice as fast as C. तो जो बी है ना वो सी से क्या है, थ्राइस है। The journey cover, covered by C is fifty four minutes will be covered by B N. तो ये बताना है कि अगर सी क्या है चौवन मिनट में क्या है उस जर्नी को कवर करता है, तो जो बी है ना वो उसी जर्नी को कितने मिनट में कवर करेगा। देखिए सिंपल क्वेश्चन है। देखिए सी और बी और ए, मान के चलिए अपन क्या करते हैं, ऊपर क्या बोला कि बी है ना वो थ्राइस ऑफ फास्ट किससे, सी से। तो मान के चलिए अगर सी क्या करता है एक्स स्पीड से दौड़ता है, तो बी क्या होगा, थ्री एक्स से दौड़ेगा। अब क्या बोला इसमें कि A is twice as fast as B. अगर ए क्या है ट्वाइस है किससे, बी से, तो बी की स्पीड क्या है थ्री एक्स है, तो ए की स्पीड क्या होगी टू इंटू थ्री एक्स। इसको सिंपली सॉल्व करिए तो क्या हो जाएगा एक्स थ्री एक्स और सिक्स एक्स, ठीक है ना। तो रेशियो क्या आ गया, रेशियो आ गया one ratio three ratio six आ गया, ठीक है ना, ये रेशियो आ गया। अब क्या क्वेश्चन में क्या बोला कि अगर ए क्या करता है चौवन मिनट में क्या करता है उसको कवर करता है, किसको, उस जर्नी को, तो कौन कवर करेगा, बी को, उसको कितने मिनट में कवर करेगा। तो सिंपल क्वेश्चन एक चीज देखिएगा आप कि चौवन को करिए सिंपली क्या थ्री टाइम्स है तो थ्री से करिए डिवाइड, थ्री से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा थ्री वन या थ्री और थ्री एट या ट्वेंटी फोर। तो एट्टीन मिनट्स लगेंगे किसको, बी को कवर करने में, ठीक है ना, उस, उस जर्नी को। अब एक चीज देखिएगा, अगर आपसे पूछे कि ए को कितना समय लगेगा, तो ए को कितना लगेगा, कुछ नहीं करना, फिफ्टी फोर अपॉन करिए क्या सिक्स, तो कितना आएगा, नाइन मिनट्स लगेंगे। किसको, ए को। ए को लगेगा कितना, नाइन मिनट्स लगेंगे। ओके दोस्तों, तो ऑप्शन में क्या है, ऑप्शन में ऑप्शन आंसर क्या होगा अपना, एट्टीन होगा, क्योंकि क्वेश्चन में क्या पूछा गया, क्वेश्चन में किसका पूछा गया, बी का पूछा गया। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा इसका, ऑप्शन नंबर फर्स्ट क्या होगा इसका आंसर होगा। ओके दोस्तों, क्वेश्चन क्या है, फोर ईयर एगो, चार साल पहले, the Ram was two times as old as Shyam. तो क्या है, जो चार साल पहले क्या था, राम की एज क्या है, श्याम से टू टाइम्स थी। द सिक्स ईयर लेटर, छः साल बाद, from now Ram will be क्या one point five times old as Shyam. तो वन पॉइंट फाइव टाइम्स ओल्ड किससे, श्याम से है। तो the present age of Ram and Shyam respectively will be. देखिए सिंपल क्वेश्चन, एक चीज देखिए क्वेश्चन में, जो आपको छः साल बाद का रेशियो दिया है वो कितना दिया है, छः साल बाद कितना दिया है, वन पॉइंट फाइव दिया है, दिया है। इसमें पॉइंट हटाएंगे तो क्या हो जाएगा, इसका पॉइंट हटाएंगे तो क्या होगा, नीचे टेन आ जाएगा, आ जाएगा। इसको डिवाइड करेंगे तो कितना, थ्री रेशियो टू आएगा, ठीक है ना। तो एक चीज देखिएगा, आपको राम का रेशियो कितना मिल गया, राम का रेशियो मिल गया थ्री मिल गया, और टू, टू किसका मिल गया, श्याम का रेशियो मिल गया। ओके दोस्तों, देखिए कब का है, छः साल बाद का है। तो ये क्वेश्चन सिंपल है, चार साल बाद, ठीक है ना। तो मान के चलिए प्रेजेंट एज क्या है राम की, एक्स है, ठीक है ना। अब इसमें क्वेश्चन में क्या करें, Ram is two times old as Shyam. तो अब देखिए टू एक्स, ठीक है, और ये क्या आ जाएगी अपनी एक्स आ जाएगी, किसकी आ जाएगी, श्याम की आ जाएगी। तो ये मान लेते हैं राम की एज है, ये किसकी एज है, श्याम की एज है। अब ये कब की रेशियो है, फोर, ये चार साल पहले की है, तो प्लस क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा, हो जाएगा। तो अब ये कितने, कैसी एज आ जाएगी, प्रेजेंट में एज आ जाएगी। अब क्या बोला, छः साल बाद की एज, छः साल बाद की एज के मतलब कि प्लस छः कर दो इनमें भी, इसमें भी प्लस छः और प्लस छः, इनका रेशियो क्या हो जाता है, रेशियो हो जाता है क्या, थ्री रेशियो टू हो जाता है, थ्री रेशियो टू हो जाता है। जो ऊपर निकाला ना रेशियो, ये इनका रेशियो। अब सिंपली क्या करिए, इनको सॉल्व करिए तो क्या होगा, दस और दस, तो कितना आ जाएगा इधर पे, two x plus ten upon कितना हो जाएगा, x plus ten equal to कितना आ जाएगा, three ratio three upon two, ठीक है, थ्री अपॉन टू। इसको सिंपली सॉल्व करिए तो क्या होगा, हो जाएगा, इसको टू इंटू होगा तो four x plus twenty equal to कितना होगा, थ्री एक्स, और एक इंटू इंटू इसमें होगा तो कितना होगा, प्लस थर्टी हो जाएगा, हो जाएगा। इसको सॉल्व करिए तो क्या हो जाएगा, इसको सॉल्व करेंगे तो थ्री एक्स उस साइड जाएगा तो कितना हो जाएगा, एक्स बचेगा, और ट्वेंटी उस साइड जाएगा तो कितना, थर्टी से माइनस होगा तो कितना, टेन एक्स, टेन बचेगा। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, टेन आ गई, आ गई। अब प्रेजेंट एज क्या पूछी थी इसने क्वेश्चन में, प्रेजेंट एज क्या पूछी थी, राम और श्याम की पूछी थी। तो देखिए प्रेजेंट एज कब आएगी, आपको पता है प्रेजेंट एज क्या होगी, ये प्रेजेंट एज होगी, ठीक है ना। तो एक्स में क्या होगा, फोर ऐड होगा और टू एक्स में क्या फोर, फोर ऐड होगा, तो अपनी प्रेजेंट एज निकल आएगी। राम की प्रेजेंट एज कैसी आएगी, तो राम की प्रेजेंट एज कितनी होगी, टू एक्स प्लस फोर, ठीक है। और श्याम की क्या होगी, श्याम की क्या होगी, एक्स प्लस फोर। सिंपली क्या करिए, एक्स की वैल्यू पुट करिए, तो एक्स की वैल्यू कितनी आई, एक्स की वैल्यू है टेन, तो सिंपली क्या होगा टू इंटू टेन प्लस, और सिंपली इधर क्या होगा टेन प्लस फोर, ठीक है ना। इसको सॉल्व करिए तो आपका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। तो two into twenty, two into ten twenty और फोर तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर, इधर कितना होगा टेन प्लस फोर तो फोर्टीन, तो आपका आंसर क्या हो गया ट्वेंटी फोर और फोर्टीन क्या होगा इसका आंसर हो गया। तो ऑप्शन देख लीजिए, तो ऑप्शन क्या है, सिंपल क्वेश्चन था, आई थिंक समझ में आया होगा। तो सेकंड नंबर क्या होगा इसका आंसर होगा। ओके दोस्तों, ट्वेंटी फोर एंड फोर्टीन क्या होगी इसकी एज होगी राम और श्याम की रिस्पेक्ट वाली। ओके दोस्तों, तो क्वेश्चन क्या है, Clara is fourteen year old, ठीक है ना। तो क्लैरा कितने साल की है, चौदह साल की है। तो टू ईयर बैक है her mother Juda was thrice her age. जो जूडा नाम की औरत है ना, उसकी मम्मी, वो क्या है, थ्राइस ऑफ एज है। अब एक चीज देखिएगा क्वेश्चन में कि वो चौदह साल की कौन है, क्लैरा है, ठीक है ना। और दो साल अगर पीछे जाएंगे तो कितने की हो जाएगी, बारह साल की हो जाएगी। उसकी मम्मी कितने साल की है, थ्राइस है उससे, तो इंटू थ्री करिए तो कितना हो जाएगा, थ्री फोर जा थ्री टू जा सिक्स और थ्री टू जा थ्री वन जा थ्री, तो थर्टी सिक्स साल क्या उसकी एज थी मम्मी की। और अगर प्लस टू कर देंगे तो कितना आ जाएगा, थर्टी एट साल आ जाएगी। तो अड़तीस साल क्या है उसकी मम्मी की क्या प्रेजेंट एज है, ठीक है। यही क्वेश्चन में हो गया। अब when Juda got a marriage, ठीक है ना, आफ्टर सिक्सटीन ईयर बैक, ठीक है ना, अगर सोलह साल पहले क्या होती है इसकी मैरिज हो जाती है, किसकी, जूडा की। इसमें से करिए क्या, सोलह माइनस करिए सबसे पहले तो, तो सोलह माइनस करेंगे तो क्या आएगा, दो और दो बाईस, तो बाईस साल में क्या होती है इसकी शादी हो जाती है, ठीक है ना। अब क्या बोल रहा question, the ratio of her age to that of her husband Matt was eleven ratio thirteen. तो इसकी रेशियो कितना हो जाता है, सोलह साल पहले कितना होता है, इलेवन रेशियो थर्टीन होता है। अब एक चीज देखिए, थर्टीन होता है, ठीक है, थर्टीन सॉरी थर्टीन होता है, ठीक है, तो थर्टीन होता है, ठीक है। अब एक चीज देखिए, ये किसका रेशियो है, ये उसकी मम्मी का रेशियो है, ये किसका, उसके पापा का रेशियो है, ठीक है ना। तो अब एक चीज देखिए, उसने क्या पूछा है क्वेश्चन में, किसका एज बतानी है, how old is mat. अब एक चीज देखिए, इसमें क्या है कि आपको जो ग्यारह है ना, ग्यारह किसके बराबर दिया हुआ है, बाईस के बराबर दिया, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी आएगी, एक यूनिट की वैल्यू कितनी आएगी, दो आएगी, ठीक है ना, दो साल आएगी, आएगी दो साल, ठीक है, कितने साल आएगी, दो साल आएगी। तो बस अब एक चीज बताइए, तेरह, तेरह यूनिट है, तेरह को अगर दो से इंटू करेंगे तो कितना आएगा, तेरह का दो से इंटू करेंगे तो कितना, छब्बीस साल आएगी, ठीक है ना। ये छब्बीस साल कब की एज है उस मैट की, ये छब्बीस साल मैट की कब एज है, जब उसने क्या सोलह साल पहले क्या की थी, सोलह साल पहले क्या की थी, शादी की थी, ठीक है ना। तो बस इसमें करिए क्या, सोलह ऐड करिए तो क्या आ जाएगी इसकी प्रेजेंट एज आ जाएगी। तो कितना हो गया बारह और एक कैरी तीन और चार, तो फोर्टी टू ईयर्स क्या आ गई उसकी एज आ गई, ठीक है। तो अपना आंसर क्या होगा, फोर्टी टू ईयर्स होगा। तो ऑप्शन देख लीजिए, ऑप्शन क्या है, तो ऑप्शन क्या है, ऑप्शन नंबर क्या है इसमें, ऑप्शन नंबर क्या है थर्ड क्या होगा इसका आंसर होगा, ठीक है ना, फोर्टी टू ईयर्स इसका आंसर होगा। I think question समझ में आया होगा, सिंपल क्वेश्चन था। ओके दोस्तों, तो क्वेश्चन क्या है, the average of three consecutive even number is ten more than the one third of its first of these even number. तो क्वेश्चन ये कह रहा है कि जो तीन कंसेक्यूटिव इवन नंबर है ना, उनका एवरेज किससे, जो फर्स्ट इवन नंबर उसका क्या वन थर्ड से कितना ज़्यादा है, दस क्या है ज़्यादा है। तो फाइंड क्या करना है, लार्जेस्ट नंबर फाइंड करना है। देखिए सिंपल क्वेश्चन है, मान के चलिए आप इवन नंबर किस तरीके से निकालेंगे। देखिए पहला मान लीजिए एक्स अपना इवन नंबर है, दूसरा क्या होगा एक्स प्लस टू होगा, ठीक है ना, और तीसरा क्या होगा अपना एक्स प्लस फोर क्या होगा अदर इवन नंबर होगा। अब देखिए इनका सम करेंगे तो कितना हो जाएगा, इनका सम करेंगे तो कितना हो जाएगा three x, three x plus six आएगा, आएगा, और अपॉन क्या करना है थ्री, क्योंकि क्या करना है एवरेज निकालना है। अब क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि जो तीन कंसेक्यूटिव इवन नंबर हैं, ठीक है ना, उनका एवरेज का क्या दस किससे ज़्यादा है, one third of first even number. तो फर्स्ट इवन नंबर कौन सा अपना, तो फर्स्ट इवन नंबर कौन सा अपना एक्स अकेला है। तो बस कुछ नहीं करना, क्या करना है माइनस एक्स अपॉन क्या करना है थ्री करना है। बस सिंपली करिए इसको सॉल्व, इक्वल टू कितना टेन है, ठीक ना। क्वेश्चन ये कह रहा है, सिंपली इसको सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, इसको सॉल्व करेंगे तो क्या three x plus six minus x और अपॉन क्या आ जाएगा अपॉन थ्री इक्वल टू कितना आएगा, इक्वल टू टेन आएगा, आएगा। इसको सॉल्व करेंगे तो क्या होगा two x plus six equal to कितना आएगा थ्री, इसमें इंटू होगा तो कितना होगा थर्टी हो जाएगा, हो जाएगा। बस इसको सॉल्व करेंगे तो two x equal to twenty four, तो एक्स इक्वल टू कितना आ गया, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई ट्वेल्व आ गई, आ गई एक्स की वैल्यू ट्वेल्व। अब कुछ नहीं करना, आपको क्या करना है, अब देखिए जो आपका सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, सबसे बड़ा नंबर कौन सा है आपका एक्स प्लस फोर है। तो बस सिंपली क्या करना है आपको एक्स प्लस फोर में क्या करना है, एक्स की वैल्यू पुट कर देंगे। तो एक्स की वैल्यू कितनी थी ट्वेल्व थी, प्लस फोर कर दिया तो कितना आ गया इक्वल टू सिक्सटीन आ गया। तो अपना सिक्सटीन क्या है आंसर होगा। ओके दोस्तों, तो ऑप्शन देख लेते हैं, ऑप्शन क्या है, तो ऑप्शन नंबर क्या है इसका फर्स्ट क्या है इसका आंसर होगा। तो क्वेश्चन क्या है, what is the total length of a pole if one third of of its length is underground And one fourth of its length is submerged in water and the remaining length of 5 metre is seen above the water. देखिए सिंपल क्वेश्चन है, एक लेंथ ऑफ क्या बतानी है, टोटल पोल की लेंथ बतानी है क्या है, उसमें से क्या है जो वन थर्ड लेंथ है ना वो क्या है ग्राउंड के अंदर है, और वन फोर्थ क्या है पानी के अंदर है, और जो रिमेनिंग लेंथ है 5 मीटर वो क्या है अबव द वाटर है। तो देखिए 5 मीटर क्या होती है, वो थे खंबा दिख रहा है, ठीक है ना। तो देखिए टोटल लेंथ मान लेते क्या है, टोटल लेंथ क्या मान लेते हैं, मान लेते क्या एक्स है, ठीक है ना। तो टोटल लेंथ क्या मान ली अपन ने, एक्स मान ली। अब एक चीज बताइए, सबसे पहले क्या बोला उसने, वन थर्ड क्या है लेंथ ग्राउंड के अंदर है, तो वन थर्ड कितना हुआ, one upon three into X हो गया, ठीक है। अब आगे क्या है दूसरा, उसने क्या बोला वन फोर्थ लेंथ कहाँ पे, पानी के अंदर है, तो one upon four into X किया, ठीक है ना। तो ये कहाँ पे है, पानी के अंदर है, और रिमेनिंग लेंथ कितनी है 5 मीटर, वो क्या कर रही है, दिख रही है, ठीक है ना। ये किसके बराबर होगी, ये टोटल बराबर होगी क्या लेंथ के, तो लेंथ ऑफ पोल क्या है अपनी एक्स है। तो बस सिंपली इसको सॉल्व करिए तो क्या होगा, इसको सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, X upon three plus X upon four और क्या होगा प्लस फाइव होगा। इसका एलसीएम लेंगे तो कितना आ जाएगा, इसका एलसीएम लेंगे तो कितना आएगा, four x plus three x upon कितना हो जाएगा, फोर थ्री या ट्वेल्व, और क्या हो जाएगा प्लस, प्लस कितना हो जाएगा फाइव हो जाएगा, और इधर कितना है एक्स है, ठीक है ना, एक्स आया, बस एक्स इधर इंटू हो जाएगा तो कितना होगा ट्वेल्व एक्स हो जाएगा, ट्वेल्व एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा four x plus three x और फोर ट्वेल्व फाइव में इंटू होगा तो कितना होगा ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी हो जाएगा। सिंपली इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये कितना आएगा seven x, seven x plus sixty हो जाएगा। बस इसको सॉल्व कर दीजिए सिंपली, तो एक्स सेवन एक्स उस साइड उस साइड जाएगा तो कितना होगा twelve x minus seven x कितना होगा, तो कितना जाएगा सीधा twelve x minus seven x तो कितना आएगा फाइव एक्स आएगा। तो फाइव एक्स इक्वल टू कितना आ गया सिक्सटी हो गया। तो बस एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई ट्वेल्व आ गई। तो अपना आंसर क्या है ट्वेल्व क्या होगा आंसर होगा, ठीक है ना। तो ट्वेल्व मीटर क्या है लेंथ ऑफ पोल है। आई थिंक क्वेश्चन समझ में आया होगा, सिंपल क्वेश्चन था। तो ऑप्शन नंबर क्या है इसका, ऑप्शन नंबर क्या है इसमें, ऑप्शन नंबर थर्ड क्या होगा इसका आंसर होगा। ओके दोस्तों, तो क्वेश्चन क्या है, A college has 540 boys and girls in ratio 5 ratio 4। तो क्वेश्चन ये कह रहा है कि 540 क्या है टोटल स्टूडेंट है, उनमें से क्या गर्ल्स और बॉयज का रेशियो क्या दिया हुआ है 5 रेशियो 4 दिया हुआ है। If there is increasing of 20% in number of girls तो what is the new ratio of boys and girls. तो सिंपल क्वेश्चन है, क्या बोल रहा है कि जो अगर गर्ल्स का रेशियो क्या है बीस परसेंट क्या होता है, इंक्रीज हो जाता है, तो what is the new ratio of boys and girls. तो देखिए क्या है क्वेश्चन में कि टोटल स्टूडेंट कितने हैं, पाँच सौ चालीस है, ठीक है। इनका रेशियो क्या दिया हुआ है बॉयज़ और गर्ल्स का, फाइव रेशियो फोर दिया हुआ है। एक कुछ नहीं करना है, इन रेशियो को ये ऐड, तो रेशियो को ऐड करेंगे तो क्या आएगा, नाइन यूनिट आएगा, आ गया। अब देखिए नाइन यूनिट की वैल्यू कितनी दी हुई है, जो नाइन यूनिट है ना उसकी वैल्यू कितनी दी हुई है अपनी, क्या दी है क्वेश्चन में, पाँच सौ चालीस दी हुई है, दी हुई है पाँच सौ चालीस, ठीक है। अब क्या कर सकते हैं, इधर से एक यूनिट की वैल्यू निकाल सकते हैं, तो एक यूनिट की वैल्यू क्या आएगी, तो नाइन सिक्स का कितना होता फिफ्टी फोर, तो कितनी आएगी सिक्सटी, सिक्सटी स्टूडेंट आएगी। तो मतलब कि एक यूनिट बराबर कितना है, सिक्सटी स्टूडेंट है। अब गर्ल्स की रेशियो क्या है, फोर है, ठीक है ना, पाँच क्या है बॉयज़ का रेशियो है। तो कुछ नहीं करना, क्या करना है, अगर फोर इंटू करिए सिक्स तो कितना आएगा ट्वेंटी फोर। तो दो सौ चालीस क्या है टोटल गर्ल्स हैं, ठीक है, दो सौ चालीस गर्ल्स हैं और पाँच सौ चालीस टोटल थे, तो आप पाँच सौ चालीस में से दो सौ चालीस माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, पाँच सौ चालीस में से अगर दो सौ चालीस माइनस किया तो कितना बचा तीन सौ। तो तीन सौ क्या है टोटल नंबर ऑफ बॉयज़ थे, ठीक है ना, ये क्या है बॉयज़ हैं, ठीक है, ये क्या है बॉयज़ हैं, कितने तीन सौ। अब एक चीज़ बताइए, उसने क्या बोला है कि बीस परसेंट क्या होती है, बीस परसेंट गर्ल्स की संख्या बढ़ जाती है। तो देखिए ये तो क्या है टोटल गर्ल्स थी, तो ये कितने परसेंट है, हंड्रेड परसेंट है, ठीक है, ये कितने हंड्रेड परसेंट है। अब कुछ नहीं है, आप एक चीज़ बताइए, आपको एक सौ बीस परसेंट निकालना है, ठीक है ना, बीस परसेंट बढ़ेगी तो एक सौ बीस होगा ना, तो बस एक्स की वैल्यू निकालिए। तो एक्स की वैल्यू किस तरीके से होगी, तो एक्स इक्वल टू कितना आएगा दो सौ चालीस, ठीक है ना, इंटू हो जाएगा ना वन ट्वेंटी बीस में, तो वन ट्वेंटी और अपॉन हंड्रेड। इसको करिए सिंपली सॉल्व, तो जीरो से क्या होगा, जीरो कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, तो ट्वेंटी फोर इंटू ट्वेल्व कर दो, ट्वेंटी फोर इंटू ट्वेल्व करेंगे तो कितना आएगा, एट जा फोर जा, ठीक है, और फोर जा और टू जा, तो इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा टू एट एट आ गया। तो ये क्या आ गई, नई गर्ल्स की संख्या आ गई, जो बीस परसेंट बढ़ने के बाद क्या है, जो गर्ल्स आई ना वो कितनी आ गई, दो सौ अठासी आ गई। और बॉयज़ कितने थे, बॉयज़ थे, बॉयज़ थे कितने तीन सौ। तो बस इनका रेशियो निकाल लो, तो रेशियो कैसे निकालेंगे, तीन सौ और टू एट्टी एट, इसको काटिए, काटिए टू से, टू वन जा और फाइव जा और जीरो जा, ठीक है। इसको काटेंगे तो टू वन जा फोर जा फोर जा, इसको काटेंगे टू सेवन जा और फाइव जा। सिमिलरली इसको टू सेवन जा और टू जा। अब थ्री टू जा सिक्स, वन कैरी, थ्री फाइव जा, पता कितना, थ्री टू जा सिक्स और वन कैरी फोर जा, थ्री फोर जा ट्वेल्व। तो अपना आंसर कितना आ गया, ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी फोर, ठीक है ना। ट्वेंटी जो नया रेशियो आया ना काटने के बाद कितना है, twenty five ratio twenty four आया, ठीक है ना। इसमें बॉयज़ का रेशियो क्या है, ट्वेंटी फाइव है, ठीक है ना। ये किसका है, बॉय का है, ये किसका है, गर्ल्स का है। I think question समझ में आएगा, सिंपल क्वेश्चन था। तो अपना आंसर क्या होगा, ये अपना आंसर होगा। ऑप्शन देख लेते हैं, ऑप्शन नंबर क्या है इसमें, तो ऑप्शन नंबर क्या है इसमें, ऑप्शन नंबर क्या है इसका, सेकंड क्या होगा इसका आंसर होगा। ओके दोस्तों, तो क्वेश्चन क्या है, ये अपने पास कुछ इक्वेशन दी हुई है। देखिए इक्वेशन कुछ इस प्रकार से दी हुई है, A square minus B square. इसकी आइडेंटिटी आई थिंक सबको पता है क्या होती है, कि क्या होती है, ए स्क्वायर सॉरी क्या होती है, ए प्लस बी इंटू क्या होती है, ए माइनस बी होती है। ओके, तो कुछ नहीं करना आपको, क्या करना है, जहाँ भी ए प्लस बी दिखा है उधर क्या करिए, ए की वैल्यू पुट करिए और बी की वैल्यू पुट करिए। देखिए ये क्या है अपना ए है, ठीक है ना, और ये क्या है अपना बी है, ठीक है ना। इसको क्या मानते हैं, बी मानते हैं। सिंपली क्या करिए, वैल्यू पुट करिए सबसे पहले। तो ए की वैल्यू क्या दी हुई है, X square plus Y square minus Z square, ठीक है ना, Y square minus Z square. सबसे पहले प्लस है तो क्या होगा, प्लस हो जाएगा। और बी की वैल्यू क्या दी हुई है, X square minus Y square plus Z square, तो क्या होगा, X square minus Y square plus Z square, ठीक है ना। अब इसको करिए सबसे पहले सॉल्व, ठीक है ना। इसको सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, देखिए ये प्लस प्लस का वाई स्क्वायर और माइनस का वाई स्क्वायर क्या होगा, कैंसिल हो जाएगा, ठीक है ना। सिमिलरली क्या होगा, माइनस का जेड स्क्वायर और प्लस का जेड स्क्वायर क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो आपके पास क्या बचेगा, ओनली टू एक्स स्क्वायर बचेगा, ठीक है। अब सिमिलरली क्या करिए, दूसरी देख लीजिए, दूसरी साइड माइनस का निशान था तो कुछ नहीं है, वही आएगा X square plus Y square minus Z square. अब माइनस का साइन था तो क्या होगा, माइनस माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है, और माइनस वाई स्क्वायर था तो क्या होगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो क्या होगा, प्लस वाई स्क्वायर और प्लस जेड स्क्वायर था, इंटू माइनस होगा तो कितना होगा, माइनस जेड स्क्वायर, ठीक है ना। तो ये क्या है, माइनस जेड स्क्वायर होगा। ओके, अब सिमिलरली क्या करिए, इसको सॉल्व करिए। तो सिमिलरली सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, देखिए कुछ नहीं, देखिए ये जेड स्क्वायर और ये जेड स्क्वायर क्या होंगे, दो जेड स्क्वायर हो जाएंगे, हो जाएंगे, और plus y square plus y two y square हो जाएंगे, और ये क्या होगा, कैंसिल हो जाएगा, प्लस का और माइनस का एक्स स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा। तो क्या आएगा, two y square minus two z square आएगा। अब क्या था, इन टू में क्या था, इन टू में अपने पास क्या था, इन टू में क्या था अपने पास, इन टू में क्या था अपने पास, एक्स स्क्वायर था, था ये अपने अपन ने निकाला था टू एक्स स्क्वायर था, क्या था, टू एक्स स्क्वायर था। अब इसको सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, इसको सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, four x square y square minus क्या हो जाएगा, फोर एक्स स्क्वायर और जेड स्क्वायर आएगा, ठीक है ना। तो फोर फोर क्या आ जाएंगे, कॉमन आ जाएंगे, तो एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर और वाई स्क्वायर माइनस क्या होगा, एक्स स्क्वायर जेड स्क्वायर। तो बस इसको करिए सॉल्व, तो आपको क्या आ जाएगा, four x square y square minus z square क्या आ जाएगा आपका आंसर आ जाएगा। ओके दोस्तों, तो ये रहा अपना आंसर। सिंपल क्वेश्चन था बट थोड़ी कैलकुलेटिव था लेकिन इजी था, मैं समझा दिया किस तरीके से सॉल्व करना है। तो ऑप्शन नंबर देख लेते हैं, तो ऑप्शन नंबर क्या होगा इसका, ऑप्शन नंबर क्या, ऑप्शन नंबर सेकंड क्या होगा इसका, फर्स्ट क्या होगा इसका आंसर होगा, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर क्या फर्स्ट होगा इसका आंसर, ठीक है ना। तो ये फर्स्ट है ना, फर्स्ट क्या होगा इसका आंसर होगा। तो ऑप्शन कहाँ पे है इसका आंसर, तो ये कुछ इस प्रकार से इसमें क्या हुआ, इक्वेशन सॉल्व हुई। ओके दोस्तों, आपको डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में करिएगा, मैं इसको दोबारा फिर से अच्छे से समझा दूंगा। क्वेश्चन क्या है, if a sum of rupees 3540 is divided in three parts in a ratio of 2 ratio 6 ratio 7, then the largest part will be. देखिए सिंपल क्वेश्चन है, क्या कह रहा है कि जो सम दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, 3540 रुपीज़ का, वो कितने पार्ट में डिवाइड है, वो तीन पार्ट में डिवाइड है, ठीक है ना। वो तीन पार्ट डिवाइड का सम है, ठीक है ना। तो इनका रेशियो क्या दिया हुआ है तीन पार्ट का, 2 रेशियो 6 रेशियो 7 दिया हुआ है। कुछ नहीं करना है, ये रेशियो है ना, इनको कर लो ऐड, तो कितना हो जाएगा, 6 और 7 13 और 2 15, तो 15 यूनिट क्या आ गया इनका रेशियो आ गया, ठीक है ना, इन जोड़ने के बाद इन रेशियो का। अब देखिए सम कर लिया तो 15 यूनिट इक्वल टू क्या कर लो, जो सम कितना दिया हुआ है, सम दिया हुआ है कितना, 3540, ठीक है ना, इतना दिया हुआ है। तो 1 यूनिट की वैल्यू कितनी आएगी, 1 यूनिट की वैल्यू कितनी आएगी, इसको डिवाइड कर लो, तो इसको डिवाइड करते हैं इधर पे, 3540 डिवाइडेड बाय फिफ्टीन, ठीक है ना। फाइव थ्री जा और फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, फाइव एट जा फोर्टी, ठीक है। थ्री वन जा थ्री और ये कितने बार में जाएगा, टू जा और थ्री जा नाइन और सिक्स जा, तो कितना आ गया दो सौ छत्तीस क्या आ गया, वन यूनिट की वैल्यू आ गई। कितनी आ गई दो सौ छत्तीस, कितनी आ गई रुपये वन यूनिट की वैल्यू। क्वेश्चन ने क्या पूछा था क्वेश्चन में कि आपसे लार्जेस्ट पार्ट पूछा था, तो देखिए रेशियो क्या है, लार्जेस्ट लार्जेस्ट रेशियो क्या है, सेवन है, ठीक है ना। तो कुछ नहीं करना, क्या करना है, जो टू सिक्सटी थ्री है ना उसमें कर दो क्या इंटू सेवन का इंटू कर दो, तो कितना आएगा सेवन सिक्स फोर्टी टू, ठीक है ना। तो कितना होगा टू फोर कैरी, सेवन थ्री या ट्वेंटी वन और, और फोर तो कितना हो गया फाइव आ गया, आ गया वन टू कैरी, ठीक है ना। सेवन टू या फोर्टीन फिफ्टीन और सिक्सटीन, तो कितना आ गया सिक्सटीन आ गया। तो लार्जेस्ट वैल्यू कितनी आ गई one thousand six hundred fifty two. तो आंसर कितना हो जाएगा अपना, इतना आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर क्या है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट क्या है इसका आंसर होगा। ओके दोस्तों, क्वेश्चन क्या है, what is the number whose cube is minus one thousand three hundred thirty one. तो देखिए दोस्तों क्वेश्चन में क्या है कि आपको दो ऑप्शन दिए हुए हैं, ठीक है ना। एक तो इलेवन दिया हुआ और एक क्या दिया हुआ है थर्टीन दिया हुआ है, ठीक है ना। बात करते हैं कि माइनस इलेवन आएगा कि माइनस थर्टीन आएगा, क्योंकि क्यों आएगा, क्योंकि जो ऑप्शन है ना क्वेश्चन, क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है minus one thousand three hundred thirty one दिया हुआ है। ओके दोस्तों, तो एक चीज बताइए, अगर इलेवन का स्क्वायर करते हैं तो कितना आता है, इलेवन का स्क्वायर कितना आता है वन ट्वेंटी वन आता है। कितना आता है वन ट्वेंटी वन आता ना, आता है। अब एक चीज बताइए, अगर क्यूब करेंगे तो क्या होगा, minus eleven into minus eleven into minus eleven, ठीक है ना। इसका क्यूब करेंगे तो क्या होगा, देखिए जब इधर से इंटू करेंगे तो कितना आएगा प्लस वन ट्वेंटी वन आएगा। जब इंटू क्या होगा माइनस इलेवन होगा तो कितना आएगा, इसका इंटू करेंगे तो कितना आएगा minus one three three one आएगा, ठीक है ना। तो जो इसका आंसर होगा वो क्या होगा, इसका आंसर क्या होगा माइनस वन थर्टी वन होगा। तो ऑप्शन नंबर क्या है इसका, ऑप्शन नंबर क्या है इसका फर्स्ट क्या है इसका आंसर होगा। ओके दोस्तों।